हिंदू देवता हत्यारे हैं। हिंदू देवताओं ने कई निर्दोष लोगों को मार डाला। कहा जाता है कि हिंदू देवताओं ने लोगों का मार्गदर्शन करने के लिए मांस और हड्डी में पृथ्वी पर जन्म लिया था। एक देवता भद्दे काम में लगे थे, अन्य एक दशक से अधिक समय से अपनी पत्नी को वापस पाने में लगे हुए थे। मैं वास्तव में नहीं जानता कि उन्होंने मानवता के लिए क्या संदेश छोड़ा। हिंदू देवताओं को भयंकर चेहरे की अभिव्यक्ति के साथ हथियार चलाने का चित्रण किया गया है। उन हथियारों से कई बार मासूमों का खून बहाया गया। यहाँ हिंदू देवताओं के निर्दोष लोगों को मारने के बारे में कुछ कहानियाँ हैं। मैं Vishnu और उनके अवतारों से शुरू करूँगा। आइए एक नज़र डालते हैं दानव के शब्दों पर। Vishnu Matsya Purana 178 6 से 22, वो मेरा शत्रु है, वो मेरे बड़ों का संहार करने वाला है, वो समुद्र में रहता था। उसने Madhu और Kaitabha राक्षसों का नाश किया था। यह कहा जा सकता है कि जब तक वो जीवित हैं, हमारे बीच युद्ध समाप्त नहीं होगा। उसके और मेरे बीच सबसे भयानक लड़ाई होगी। उसने इस युद्ध में कई राक्षसों का वध किया है। वो बहुत क्रूर है। उसने बच्चों और मारे गए राक्षसों की स्त्री को भी अपनी क्षमा नहीं दिखाई है। वो बेशर्म है। वो Vishnu है। वो देवताओं का स्वर्ग है। वो सेसा सर्प पर सोता है। अवध का अनुवाद तालुकदार बी डी द्वारा संपादित। बसु कृष्णा कृष्ण ने एक धोबी का सिर्फ इसलिए सिर काट दिया क्योंकि उसने उसे कपड़े देने से मना कर दिया और अशिष्टता से बोला। श्रीमद्भागवत में एक शून्य चार एक तीन छह से सैंतीस। मूर्खों, यहाँ से जल्दी निकल जाओ। अगर जिंदा रहना है तो ऐसे भीख मत मांगो। जब कोई बहुत साहसी होता है तो राजा के लोग उसे गिरफ्तार कर लेते हैं और उसे मार डालते हैं और उसकी सारी संपत्ति ले लेते हैं। धोबी ने इस प्रकार निर्लजता से बात की। देवकी का पुत्र क्रोधित हो गया और फिर केवल अपनी उंगलियों से उसने उस व्यक्ति के सिर को उसके शरीर से अलग कर दिया। अनुवाद। स्वामी प्रभुपाद धोबी का वध ब्रवैवत पुराण कृष्ण जन्म खंड 132 बासठ से 75 में संक्षेपित है और अग्नि पुराण 12-23 में भी उल्लेख किया गया है। कृष्ण और बलराम ने मथुरा शहर का दौरा किया था और एक धोबी वहां से गुजर रहा था, तो उन्होंने उससे राजा के कुछ वस्त्र मांगे। धोबी की बातों से ऐसा प्रतीत होता है कि उसने कृष्ण और बलराम को पथिक माना था, इसलिए उसने साफ तौर पर उन्हें कपड़े देने से मना कर दिया। यह कहानी उन अपराधों की तरह ही है जो हम पढ़ते हैं जहां चोर लोगों को उनकी संपत्ति लेने के लिए मारते हैं। धोबी का सिर काटने के बाद कृष्ण और बलराम ने कपड़े लिए।
राम राम ने शंबुक नाम के एक शूद्र का सिर काट दिया, क्योंकि वो शूद्र तपस्या कर रहा था जिसमें कुछ वैदिक मंत्र शामिल हो सकते थे। वाल्मीकि की रामायण, उत्तरकांड सात अध्याय पचहत्तर से छिहत्तर। इस पर रघु से पैदा हुआ राजकुमार उस व्यक्ति के पास पहुँचा जिसने स्वयं को कठोर साधनाओं के लिए त्याग दिया था और कहा, धन्य हो, हे तपस्वी, जो अपने व्रतों के प्रति वफादार हैं। तू किस जाति से निकला है? तू जो वैराग्य में वृद्ध हो गया है और वीरता में स्थापित है। मुझे इस मामले में दिलचस्पी है, मैं दशरथ के पुत्र राम। आपकी दृष्टि में क्या उद्देश्य है? स्वर्ग है या कोई अन्य वस्तु? इस कठिन तपस्या से आप क्या वरदान चाहते हैं? हे तपस्वी, मैं जानना चाहता हूँ कि आप इन तपस्याओं को करने में क्या चाहते हैं। समृद्धि आप में शामिल हो सकता है। क्या तुम ब्राह्मण हो? क्या आप अजेय क्षत्रिय हैं? क्या आप वैश्य हैं? तीसरी जाति में से एक हैं या आप शूद्र हैं? मुझे सच्चाई से उत्तर दो। अविनाशी कारनामों के राम के वचनों को सुनकर उस तपस्वी का सिर अभी भी नीचे की ओर लटक रहा था। उसने उत्तर दिया, हे राम, मैं एक शूद्र गठबंधन से पैदा हुआ था और मैं इस कठोर तपस्या को प्राप्त करने के लिए कर रहा हूँ। इस शरीर में भगवान की स्थिति, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। हे राम, मैं आकाशीय क्षेत्र को प्राप्त करना चाहता हूँ। जान लो कि मैं शूद्र हूँ और मेरा नाम शंभुका है। जब वो बोल ही रहा था, राघव ने अपनी म्यान से अपनी चमकदार और स्टेनलेस तलवार खींचकर उसका सिर काट दिया। शूद्र मारे जाने के बाद अग्नि के अनुयायियों के साथ सभी देवताओं और उनके नेताओं ने चिल्लाया, अच्छा किया, बहुत बढ़िया। राम को स्तुति से अभिभूत कर दिया और दिव्य सुगंध के आकाशीय फूलों की वर्षा चारों ओर से हो गई, वायु द्वारा बिखरी हुई। अनुवाद हरि प्रसाद शास्त्री।